आज हम आपको एक ऐसे देश के बारे में बताने वाले हैं जिसकी कहानी बेहद रोचक हैं। थाकत में उसका कोई सानी तो अजीब गरीब काईबे कानून की भी कमी नहीं। देश कहने को तो छोटा है लेकिन है बड़ा गजब का। जानते हैं इसराइल के बारे में कुछ रो प्रतिशत मुस्लिम, 10 प्रतिशत इसाय और 3 प्रतिशत यहुदी लेग थे। 1900 में यहुदी ने अलग राजे की मांग छेरी थी। फिलिस्तीन पर ब्रिटेन शासन के दोरान अंग्रेजों ने फूट करे राज करमीती के तहत यहुदियों के लिए अलग देश की मांग का स आप समा सकते हैं। इसराईल में इस समय करीब 74 प्रतिशत आबादी यहुदियों की है। गैर यहुदियों में जादातर अरब मिलके लोग हैं। भारत में यहुदी आबादी करीब 6000 हैं। जादातर यहुदी महाराष्ट्रा, बंगाल, उत्तर पूर्व के राजों में होत सकते हैं। इसे ऐसे समझे कि अगर किसी यहुदी बच्चे ने भारत में जन्म लिया हो तो जन्म लेते ही वे इसराईल का भी मागरिक मान जाता इसराईल है तो दुन्या का लोग तांतरिक देश लेकिन वहां ब्रिटेन और न्युजिलेंड की तरहें लिखित समविधा न इसराईल की बेली में मराठी का भी अंश माना जाता है। दुनिया में इसराईल को शक्तिशाली सेन्य देश के तोर पर माना जाता है। इसराईल में महिलाओं के लिए सेना में काम करना अनिवार्य है। 85 लाख अबादी वाले देश में करीब 30 लाख सेनिक हैं। जितने मर लड़कों को 3 साल और लड़कियों 2007 में काम करना जरूरी होता है. कहा जाता है कि इस्राइल के घर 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 में घातक हत्यार होते हैं।